श्री कृष्णाय नमः, महालक्ष्मी नमः, श्री नारायणाय नमः। मैं पंडित पुरुषोत्तम शास्त्री। प्राय लक्ष्मी जी की पूजा लोग करते हैं, लेकिन पूर्ण फल प्राप्त नहीं कर पाते। पूर्ण पूर्ण फल प्राप्त करने के लिए विधान है, विधान के अनुसार करनी चाहिए। ज़्यादातर लोगों को मालूम नहीं है, उनकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि लक्ष्मी पूजा दीपावली वाले दिन साल में एक बार लगभग दो से ढाई घंटे के लिए लक्ष्मी जी का वास सिंह लग्न में होता है। जब सिंह लग्न में लक्ष्मी जी का वास हो, उस दौरान यदि लक्ष्मी जी की पूजा की जाए तो हमें मनोवांछित बल, फल और वर की प्राप्ति होती है। जिस उद्देश्य से हम लक्ष्मी जी की पूजा करेंगे वो उद्देश्य हमारा पूर्ण होगा। उसका विधान है, लक्ष्मी जी को हम एक पीले कपड़े अथवा पीली लाल कपड़े के ऊपर लक्ष्मी जी को स्थापित करें। कमलासन लक्ष्मी जी को प्रदान करें। एक कमल पुष्प के ऊपर लक्ष्मी जी को विराजित करें। स्वर्ण की प्रतिमा हो, चांदी की प्रतिमा हो अथवा अष्ट धातु, सप्त धातु, पंच धातु जो भी सुगमता से प्राप्त हो जाए वो हो। नहीं हो तो चांदी का सिक्का लें, उस चांदी के सिक्के में लक्ष्मी जी, गणेश जी, सरस्वती जी की संयुक्त प्रतिमा हो, उसको स्थापित कर दें। स्थापित करने के बाद में गणेश गौरी की स्थापना करें। लक्ष्मी जी के दक्षिण हाथ पे पंच पल्लव अथवा आम के पल्लव लगा के एक कलश की स्थापित करें। लक्ष्मी जी के बाएं हाथ की तरफ, दाएं वाम हस्त की तरफ दीपक की स्थापना करें। यदि आप प्रज्वलित कर सकते हो रात्रि, पूर्ण रात्रि के लिए अखंड दीपक, तो तेल का और घृत का अखंड दीपक प्रज्वलित करें। लक्ष्मी जी का विधान के अनुसार षोडश ऋचाओं से श्री सूक्त के द्वारा पूजन करें, अभिषेक करें। अभिषेक उपरांत आप घर में पांच कलश अथवा चार कलश, तीन कलश या सात कलश लक्ष्मी जी के सामने रखें। उन कलशों में एक हल्दी की गांठ, गोल सुपारी, पांच कमल गट्टे, धनिया खड़ा वाला और चांदी का अथवा जो भी आपको सुगमता से प्राप्त हो जाए, एक एक का सिक्का उसमें डाल दें। सिक्का डालने के उपरांत उनको एक लाल कपड़े से उन सब का मुंह बांधने के बाद में लक्ष्मी जी की प्रसन्नता के लिए श्री सूक्त का अथवा लक्ष्मी सूक्त का पाठ करें। पाठ के उपरांत यदि संभव हो सके तो सोलह ऋचाओं से, श्री सूक्त की सोलह ऋचाओं से कमल गट्टे की ओम महालक्ष्मी नमः या श्री सूक्त के मंत्र के द्वारा अग्नि में आहुति दें। आहुति के उपरांत आरती करें और जो आपने प्रसाद का भोग लगाया है लक्ष्मी जी को, जैसे कि धानी, बतासे, सीताफल, सिंगाड़े, मिष्ठान, उस मिष्ठान को घर परिवार के लोगों में वितरित करने। इस इस प्रकार से यदि हम पूजा करते हैं तो हमारे घर में लक्ष्मी का सदैव वास होता है। जो भी हमारी कामनाएं होती हैं, हमारी सारी कामनाएं पूर्ण होती है। घर में पूर्ण सारे के सारे जो भी रहने वाले हैं, जितने सदस्य हैं, सबके मन में प्रसन्नता रहती है, सबके हृदय में प्रेम का संचार होता है। और इस बार दीपावली पे ये शुभ मुहूर्त रात के बारह बज के चौदह मिनट से दो बज के सत्ताईस मिनट तक रहेगा। इस दौरान आप लक्ष्मी जी, अखंड लक्ष्मी प्राप्ति के लिए माँ लक्ष्मी की आराधना कर सकते हैं।